हेलो फ्रेंड्स, welcome back to my channel candies kitchen. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँ khir Puri ki recipe. बारिश का मौसम है और मेरे घर में बच्चों को खानी है खीर पूरी, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ली है चावल। तो ये जो नॉर्मल खीर वाले जो चावल है वही मैंने यूज़ किया, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं। तो मैंने इस चावल को एक बड़े बर्तन के अंदर डाल दिया है और इसके अंदर डालेंगे पानी और हाथ से मसल कर इसको दो तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे, ताकि जो चावल के अंदर जो केमिकल होता है, पाउडर लगा होता है, वो अच्छे से क्लीन हो जाएगा। चावल को मैंने दो तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लिया। इन चावल को थोड़ा सा पानी डालकर पाँच दस मिनट के लिए इस तरह भिगो के रख देंगे। इधर मैंने रखी गैस पे कढ़ाई, इसके अंदर डाला है थोड़ा सा पानी ताकि जो हमारा दूध है वो कढ़ाई के अंदर लगे नहीं। इसके बाद इसमें डालेंगे एक लीटर दूध। आप कोई भी दूध यूज़ कर सकते हैं, जैसे भैंस का हो या गाय का। तो मैंने गाय का दूध ये यूज़ किया है और इस दूध को इस तरह अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो दूध हमारा अच्छे से ही गर्म हो चुका है और इसके बाद इसमें डालेंगे जो हमने भिगो के रखे थे चावल, वो चावल इस तरह कढ़ाई के अंदर डाल देंगे ताकि ये चावल भी अच्छे से दूध के अंदर पक जाए और पाँच दस मिनट तक दूध को अच्छे से पका लेंगे ताकि हमारा चावल भी अच्छे से पक जाए। जब तक हमारा दूध अच्छे से पक रहा है, बॉईल हो रहा है, तब तक मैंने लिया कुछ ड्राई फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स मैंने लिया बादाम, काजू और पिस्ता की कटिंग। बादाम को थोड़ा बारीक कट कर लेते हैं और इस तरह मैंने बादाम को अच्छे से कट कर लिया है और इन ड्राई फ्रूट्स को इस खीर के अंदर डाल देते हैं। तो मैंने काजू को थोड़ा सा पानी से वॉश करके डाला है और इस तरह कढ़ाई के अंदर डाल दिया है। साथ इसमें डालेंगे इलायची पाउडर। खीर के अंदर इलायची पाउडर का जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया आता है। और इसके बाद इसमें डाला मैंने पाँच से छः चम्मच चीनी। चीनी आप कितना मीठा पसंद करते हैं उस हिसाब से कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो खीर हमारी लगभग पक चुकी है। इसके अंदर डालेंगे नारियल का बुरादा, जिससे जो हमारी खीर है वो बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी बनेगी। तो मैंने दो चम्मच इसमें डाला है सूखा वाला नारियल का बुरादा और इस तरह हमारी जो खीर है वो बनकर तैयार हो चुकी है। इसके अंदर डालेंगे कुछ केसर के धागे। मुझे खीर के अंदर केसर के जो धागे का जो फ्लेवर है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, जिससे जो खीर का कलर है वो बहुत अच्छा आता है। तो जब तक हमारी थोड़ी सी खीर पक रही है तब तक मैंने लिया है आलू अच्छे से छील कर इस तरह कट कर लिया है और गैस पर मैंने कढ़ाई के अंदर ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसके अंदर डालेंगे हाफ चम्मच राई, थोड़ा सा जीरा और साथ इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग। इसके बाद जो हमने आलू कट करके रखे थे वो आलू इस तरह कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और एक दो बार इस तरह चलाते हुए इन आलू को अच्छे से पका लेंगे। जब आलू अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे तब इसके अंदर डालेंगे हमारी बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो हरी मिर्च को भी एक मिनट के लिए अच्छे से सॉफ्ट होने तक इस तरह पका लेंगे।
तो हमारे जो आलू हरी मिर्ची है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इसके अंदर डालेंगे मसाले। तो मैंने डाला है इसके अंदर हाफ चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा लाल मिर्ची पाउडर, साथ इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर से सब्जी का जो कलर है वो बहुत ही बढ़िया आता है। साथ इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, हाफ चम्मच धनिया पाउडर और इसके अंदर डालेंगे पानी। तो मैंने गर्म पानी ही इसके अंदर डाला है, जिससे जो सब्जी है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। जब भी आप इस तरह की कोई सब्जी बनाएं तो गर्म पानी का ही यूज़ करें और अच्छे से पका लेंगे इन मसालों को। तो हमारे मसाले जो हैं अच्छे से पक चुके हैं। इसके अंदर डालेंगे छाछ। आप छाछ की जगह दही का भी यूज़ कर सकते हैं। ये जो छाछ वाले आलू की जो सब्जी है ना, वो खीर पूड़ी जब भी बनाते हैं इसके साथ ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इस तरह हमारी जो आलू की जो सब्जी है वो बनकर तैयार हो चुकी है। तो मैंने इसके अंदर अभी नमक ऐड नहीं किया है, क्योंकि छाछ वगैरह बहुत बार ऐसा होता है तो हमारे जो फट जाते हैं। तो इसके अंदर मैंने डाला है हाफ चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इस सब्जी को एक दो मिनट और अच्छे से पका लेंगे। तो इस तरह हमारी जो टेस्टी सी छाछ वाली जो आलू की सब्जी है वो बनकर तैयार हो चुकी है। इसके अंदर डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो इसमें मैंने डाला है थोड़े से पुदीने की पत्तियाँ। आप इसकी जगह हरा धनिया भी डाल सकते हैं। मेरे पास पुदीना था तो मैंने इसके अंदर पुदीना डाला है। और इस तरह हमारी जो टेस्टी सी आलू की सब्जी है वो बनकर तैयार हो चुकी है। इधर जो हमारी खीर पकने के लिए रखी थी वो भी एकदम गाढ़ी हो चुकी है, आप देख सकते हो। तो हमारी खीर भी बनकर तैयार हो चुकी है और जो आलू की सब्जी है वो भी बनकर तैयार हो चुकी है। तो चलिए बनाते हैं पूरियाँ। तो मैंने एक बर्तन के अंदर लिया है आटा, इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और साथ में इसे डालेंगे अजवाइन। अजवाइन का जो जो फ्लेवर है पूड़ियों में बहुत ही बढ़िया आता है। साथ में मैंने थोड़ी हल्दी भी डाली है ताकि जो पूड़ियों का जो कलर है वो बहुत ही बढ़िया आएगा। और अच्छे से इस तरह मिक्स कर लेंगे। इसके मैं अंदर मैंने ऑयल का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है। बिना ऑयल के ही, बिना मोइन के ही ये जो पूड़ियाँ है बहुत ही ज़्यादा फुली फुली सी बनेगी। इस तरह थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह मैंने आटा लगाकर तैयार कर लिया है और इस तरह इस आटे की लोई बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह मैंने छोटी छोटी जो लोई है वो बनाकर तैयार कर ली है। तो इसके बाद इन लोइयों की पूरियाँ बनाकर तैयार कर लेते हैं। जब भी खीर पूड़ी बनाते हैं तो मेरे घर में तो बहुत ही ज़्यादा सबको पसंद आती है, क्योंकि कोई भी घर हो सबको खीर पूरी पसंद होती है। तो इस तरह मैंने पूरियाँ बनाकर तैयार कर ली है बेल के और इधर मैंने गैस पर ऑयल रख दिया गर्म होने के लिए और ऑयल हमारा जो अच्छे से गर्म हो चुका है तो इन पूरियों को ऑयल के अंदर अच्छे से फ्राई कर लेते हैं।
तो मीडियम आंच पर इन पूरियों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हो हमारी जो पूरियाँ है वो कितनी फूली फूली सी बनी है बिना मोइन के ही। तो आप भी इस तरह पूरियाँ बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देख सकते हो हमारी जो पूरियाँ हैं वो अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। इस तरह कढ़ाई से बाहर निकाल देंगे और जो बाकी की पूरियाँ हैं वो भी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो ये लीजिए हमारी जो पूरियाँ हैं वो बनकर तैयार हो चुकी हैं। आपको मेरी ये khir Puri ki recipe कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।